हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने पिछले वीडियो देखी थी, पिछली वीडियो जो बनाई थी हमने वो 20 क्वेश्चंस की बनाई थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उसी से 2020 सीरीज स्टार्ट की है, तो उसकी दूसरी वीडियो आज हम लेकर आए हैं। तो बिना टाइम गंवाए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है। पहला क्वेश्चन, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? बताइए कौन सा था? लाल बहादुर शास्त्री, गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई। क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शन आपके सामने है, सोचिए क्या हो सकता है इसका आंसर। लाल बहादुर शास्त्री, गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई। इसका जो सही आंसर है वो है गुलजारी लाल नंदा। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है, गुलजारी लाल नंदा निर्वाचित प्रधानमंत्री नहीं थे, मतलब आम चुनावों के बाद नियुक्त होने वाले प्रधानमंत्री नहीं थे ये, ये कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। जवाहरलाल नेहरू के निधन जब हो गया था तब इन्होंने कार्यभार संभाला था। ये प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक रहे थे। ठीक है, एक बार और बता दूं, दूसरी बार भी ये प्रधानमंत्री रहे थे, दूसरी बार भी प्रधानमंत्री रहे थे 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक। दूसरी बार कब रहे थे? 1966 में। ठीक है, ये भारत रत्न भी प्राप्त कर चुके हैं। भारत रत्न इन्हें उन्नीस सौ सत्तानवे में दिया गया था। इनको वृद्ध प्रधानमंत्री भी कहा जाता है, इनको वृद्ध प्रधानमंत्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? वृद्ध प्रधानमंत्री, इनको वृद्ध प्रधानमंत्री भी कहा जाता है। ठीक है, और इनकी एक पुस्तक थी, पुस्तक कौन सी थी? इनकी एक पुस्तक कौन सी थी? फाइव ईयर प्लान, एक पुस्तक थी फाइव ईयर प्लान। दूसरी पुस्तक थी Sant and Saviour, five year plan थी एक पुस्तक इनकी, दूसरी थी फाइव ईयर प्लान, दूसरी थी संत एंड सेवियर, दूसरी कौन सी थी? Sant and Saviour, Sant and Saviour, and Saviour थी। ठीक है, दूसरी पुस्तक थी संत एंड सेवियर। ठीक है, ये बासठ तिरसठ में केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं, केंद्रीय श्रम मंत्री और रोजगार मंत्री रहे थे। तिरसठ छियासठ में गृह मंत्री रहे। दूसरी बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनने से पहले ये गृह मंत्री थे। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। शून्यकाल क्या है? देखिए ऑप्शन पढ़िए, जब सदन में विपक्ष के प्रस्तावों पर विचार होता है, जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है, जब लोकसभा में भोजन होता है, जब आराम का समय होता है। बताइए कौन सा ऑप्शन सही है इसमें? शून्यकाल क्या है, कौन सा ऑप्शन सही है? शून्यकाल बता दूं मैं, भारत की देन था ये। शून्यकाल बता दूं, भारतीय संसद की देन था ये। शून्यकाल भारत की ही देन था, भारत की संसद ने ही इसको बनाया था, भारत की संसद से ही ये आया था, ठीक है। अब बताइए इसका जो सही ऑप्शन है, ये, ये जब आता है शून्यकाल, जब महत्वपूर्ण प्रश्न, महत्वपूर्ण मामलों पर जब प्रश्न उठता है, महत्वपूर्ण मामलों पर जब प्रश्न उठता है तब आता है शून्यकाल, ठीक है। महत्वपूर्ण मामलों पर जब प्रश्न आता है तब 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 ये शून्यकाल कहा जाता है उस समय को। और ये जो समय होता है बारह बजे होता है, इसलिए इसको शून्यकाल कहा जाता है। दोपहर के बारह बजे, माध्यान्ह बारह बजे जब होता है इसके ये महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए जो सदन में उठते हैं तो ये बारह बजे उठते हैं, इसलिए इसको शून्यकाल कहा जाता है, ठीक है। ठीक है। दस बजे से पूर्व अध्यक्ष को सूचना देती है। यदि कोई सदस्य, संसद सदस्य यदि कोई प्रश्न महत्वपूर्ण उठाना चाहता है अपनी तरफ से, तो दस बजे से पूर्व पूर्व पहले अध्यक्ष को सूचना देगी। ये अध्यक्ष पर निर्भर करता है कि वो प्रश्न या मामला जो है, जो भी है उसका सदस्य का, वो उठाने लायक है या नहीं, उसकी अनुमति दे या ना दे, वो उस पर निर्भर करता है, ठीक है। अब एक बात और, लोकसभा में, लोकसभा में, लोकसभा में कितने प्रश्न उठ सकते हैं एक दिन में? वर्तमान में बीस प्रश्न उठा सकते हैं, बीस मामले उठ सकते हैं वर्तमान में। और राज्यसभा में, राज्यसभा में बताइए, राज्यसभा में ज़्यादा से ज़्यादा सात मामले, ज़्यादा से ज़्यादा सात मामले राज्यसभा में, और लोकसभा में बीस, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहते हैं, भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? भारतीय संविधान का जो प्रथम प्रारूप था वो किसके द्वारा तैयार किया गया था? मतलब पहली बार ये निर्धारित हुआ था कि किस तरह का हमारा संविधान होगा, कितने अनुच्छेद होंगे और कितनी अनुसूचियां होंगी। ये जो प्रथम बार प्रारूप तैयार किया था ये किसने तैयार किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने, बी एन राव ने, के संधावन द्वारा या के एम मुंशी द्वारा? सोचिए किसने किया होगा। इसका सही जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर दो, B N Rao. B N Rao संवैधानिक सलाहकार थे ये, संवैधानिक सलाहकार थे ये, ये संवैधानिक सलाहकार थे, ठीक है। और प्रारूप समिति जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, उसमें भी ये थे, उसके सदस्य थे ये, संवैधानिक सलाहकार प्रारूप समिति के सदस्य थे, ठीक है।
ठीक है, इस इनके जो प्रारूप था, मूल प्रारूप था इनका, जो प्रथम इन्होंने प्रारूप तैयार किया था, उसमें अनुच्छेद 243 थे, 243 अनुच्छेद थे और 13 अनुसूचियां थीं। उसमें कितने अनुच्छेद थे? 243, 243 अनुच्छेद थे और 13 अनुसूचियां थीं इनके प्रथम प्रारूप में। अगले क्वेश्चन को देखिए अब। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष गांधी जयंती के दिन केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना की गई थी? केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण, तो जो केंद्रीय, केंद्रीय प्रशासन, केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण जो होता है ना, केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट जिसको बोलते हैं, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल जिसको बोलते हैं, उसके और राज्य न्याय प्रशासनिक न्यायाधिकरण के मध्य संबंध जो होते हैं उनका निर्धारण करता है ये, ठीक है, उनके ऊपर होता है। तो इसकी जो स्थापना थी वो कब की गई थी? गांधी जयंती के दिन 2 अक्टूबर सन उन्नीस सौ पिचासी में की गई थी इसकी स्थापना। कब की गई थी? सन उन्नीस सौ पिचासी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल विधान परिषद में अधिक से अधिक कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? राज्यपाल विधान परिषद, विधान परिषद मतलब राज्य की जो विधान परिषद होती है, एक विधानसभा और विधान परिषद होती है। विधान परिषद में कितने सदस्य अधिक से अधिक मनोनीत कर सकता है? पाँच, बारह, दस या कोई संख्या निश्चित नहीं है इनकी, अनिश्चित है इनकी संख्या कोई। सोचिए क्या हो सकता है इसका आंसर। इसका जो सही आंसर होगा वो है अनिश्चित संख्या। और देखिए साहित्य, विज्ञान, कला, साहित्य, विज्ञान, कला, सामाजिक सेवा जैसे जो क्षेत्र होते हैं, इनमें जो कार्य करने वाले व्यक्ति होते हैं उनके कार्य के आधार पर राज्यपाल को यदि लगता है तो उनको विधान परिषद में सदस्य मनोनीत करता है। ठीक है, विधान परिषद राज्य का उच्च सदन होता है। ये इस तरह से होता है जैसे संसद में, केंद्रीय संसद में क्या होता है, केंद्रीय जो संसद होती है उसमें क्या होता है, केंद्रीय संसद में राज्यसभा जिस प्रकार होती है उसी प्रकार विधान परिषद होती है। ठीक है, विधान परिषद होती है उस, उसी आधार पे इनके सदस्यों का, विधान परिषद के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो सिक्स ईयर होता है, सिक्स ईयर होता है, छः साल होता है। प्रत्येक दो साल में, प्रत्येक दो साल में एक बटे तीन सदस्य त्यागपत्र देते हैं। ठीक है, एक तिहाई सदस्य। इसमें विधानसभा के एक तिहाई से अधिक सदस्य नहीं हो सकते। इसमें जो सदस्य होते हैं वो विधानसभा में जितने सदस्य होते हैं उससे एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकते और चालीस से कम नहीं। आगे चलते हैं, देखिए छठा क्वेश्चन क्या है, जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद, ज्ञानी जैल सिंह, रामस्वामी वेंकटरमन या नीलम संजीव रेड्डी? फखरुद्दीन अली अहमद, ज्ञानी जैल सिंह, रामस्वामी वेंकटरमन, नीलम संजीव रेड्डी। सोचिए कौन हो सकता है इसका आंसर। इसका सही जो आंसर है वो चौथा, नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी ये छठे राष्ट्रपति थे, भारत के छठे राष्ट्रपति थे नीलम संजीव रेड्डी। संविधान सभा के भी सदस्य रहे थे ये। नीलम संजीव रेड्डी संविधान सभा के भी सदस्य रहे थे, ठीक है। और आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे, पहले मुख्यमंत्री थे आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे नीलम संजीव रेड्डी। एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए थे, एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति जो निर्विरोध थे, निर्विरोध थे ये, निर्विरोध एकमात्र राष्ट्रपति, निर्विरोध। चौंसठ वर्ष की आयु के सबसे युवा राष्ट्रपति थे, सबसे युवा राष्ट्रपति भी थे। चौंसठ वर्ष की आयु थी इनकी जब राष्ट्रपति बने थे। अगला क्वेश्चन देखिए, सातवां क्वेश्चन, 1922 में किस व्यक्ति ने मांग की थी कि भारत की जनता स्वयं अपने भविष्य का निर्धारण करेगी? 1922 में किस व्यक्ति ने मांग की थी कि भारत की जनता स्वयं अपने भविष्य का निर्धारण करेगी? बताइए किसने की थी मांग? भारत की जनता स्वयं अपने भविष्य का निर्धारण करेगी। महात्मा गांधी थे ये। कौन थे? महात्मा गांधी। एक बार पिछले क्वेश्चन पर आइए, क्वेश्चन नंबर छः पर एक बार पुनः पहुंचिए, क्या है इसमें? डॉ ये हैं फखरुद्दीन अली अहमद। फखरुद्दीन अली अहमद के टाइम पे आपातकाल लगा था भारत में। इंदिरा गांधी के जो शासन था, फखरुद्दीन अली अहमद उस समय राष्ट्रपति थे। फखरुद्दीन अली अहमद के टाइम पे आपातकाल लगा था भारत में। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपातकाल लगा था।
आपातकाल लगा था। सबसे ज़्यादा राष्ट्रपति शासन लगाने वाले राष्ट्रपति थे ये फ़खरुद्दीन अली अहमद। इनके बारे में बता रहा हूँ मैं, फ़खरुद्दीन अली अहमद के बारे में। सबसे ज़्यादा उनतालीस बार राष्ट्रपति शासन लगाया था इन्होंने। बयालीसवां संविधान संशोधन इनके ही शासन के दौरान हुआ था। बयालीसवां संविधान संशोधन जब हुआ था, जिसको मिनी संविधान कहते हैं, फ़खरुद्दीन अली अहमद के द्वारा, जिस प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन में तीन शब्द जोड़ गए थे, सामाजिक, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। अखंडता जो शब्द था वो राष्ट्र की एकता को प्रतिस्थापित करके बनाया था, राष्ट्र की एकता और अखंडता इस प्रकार जोड़ा था, ठीक है। चलिए अपने क्वेश्चन पर, सातवां हो गया था, आठवें क्वेश्चन पर आइए। संसद पर होने वाले खर्चों पर किसका नियंत्रण रहता है? संसद पर जो होने वाले खर्चे हैं उस पर किसका नियंत्रण रहता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ये नियंत्रण कर लग गया, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या वित्त मंत्री, बताइए। तो इसका सही ऑप्शन है वित्त नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। संसद में, संसद पर जितने भी खर्चे होते हैं उनका लेखा जोखा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक रखते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आइए। लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? सोचिए, लोकसभा तथा राज्यसभा के मतभेद पर, राष्ट्रपति के बुलाने पर, संसद सत्र शुरू होने के पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए कब होती है? चार ऑप्शन आपके सामने, सोचिए। इसका सही जो आंसर है वो है संसद सत्र शुरू होने पर। लोकसभा की और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक होती है संसद सत्र शुरू होने पर, इसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के स्पीकर। लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं उस वो अध्यक्षता करते हैं इसकी। संयुक्त बैठक की जो अध्यक्षता करते हैं वो लोकसभा के स्पीकर करते हैं। अगला क्वेश्चन दसवां, क्वेश्चन नंबर दस, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया था कि भारत में निर, एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा? किस योजना के तहत यह स्वीकार कर लिया गया था कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत, जब युद्ध चल रहा था द्वितीय विश्व युद्ध, उसके बाद में संविधान सभा का निर्माण करेगी, ठीक है, भारत के लिए। कौन सी योजना थी? ये कैबिनेट मिशन योजना है। यहाँ जो योजना है वो कैबिनेट मिशन योजना है, ध्यान रखिए। ये मिस प्रिंट हो गया है, ये कैबिनेट मिशन योजना है। क्रिप्स मिशन योजना, माउंट बैटन योजना या बेबेल योजना, कौन सा है इसमें? क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन योजना, माउंट बैटन योजना या बेबेल योजना?
कैबिनेट मिशन योजना, क्रिप्स मिशन, माउंट बेटन योजना या वेवेल योजना। इसका जो सही आंसर है वो है क्रिप्स मिशन। अब क्रिप्स मिशन में एक बात बताइए मुझे, कितने सदस्य थे क्रिप्स मिशन में? तीन सदस्य थे। तीन सदस्य थे क्रिप्स मिशन में। क्रिप्स मिशन में तीन सदस्य थे। कौन कौन से थे? पैथिक लॉरेंस, एक थे Pethick Lawrence, Pethick Lawrence, Pethick Lawrence नाम था उनका, ठीक है। दूसरे जो थे, दूसरे कौन थे? पैथिक लॉरेंस जो थे वो भारत सचिव थे, वो भारत सचिव थे। स्टेफोर्ड क्रिप्स दूसरे जो सदस्य थे इसके वो स्टेफोर्ड क्रिप्स थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स, ठीक है, स्टेफोर्ड क्रिप्स थे दूसरे सदस्य। ये कौन थे? अध्यक्ष बोर्ड ऑफ ट्रेड थे, ये अध्यक्ष थे बोर्ड ऑफ ट्रेड के, ठीक है। तीसरे जो सदस्य थे, तीसरे सदस्य कौन थे? A V Alexander, A V Alexander, Alexander, Alexander था इनका नाम, इनका नाम अलेक्जेंडर था, ए वी अलेक्जेंडर। ये नौसेना मंत्री थे, ये नौसेना मंत्री थे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आइए। अब पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन, 4 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 4 अगस्त उन्नीस सौ बावन, 5 जुलाई उन्नीस सौ तिरपन। बताइए, सोचिए। इसका ऑप्शन नंबर एक ठीक है, 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन। ऐसा कहा जाता है वैसे 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन है, लेकिन 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन ही है। और कहाँ पर लगा था? ये लगा था पंजाब में। पंजाब में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगा था, ठीक है। पंजाब में राष्ट्रपति शासन सबसे पहले लगा था उन्नीस सौ इक्यावन में। राष्ट्रपति शासन किस आर्टिकल के तहत लगता है? तीन सौ छप्पन आर्टिकल, आर्टिकल नंबर तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगता है। और अब तक कितनी बार लग चुका है? एक सौ पच्चीस बार। दो हज़ार उन्नीस तक एक सौ पच्चीस बार लग चुका है राष्ट्रपति शासन। दो हज़ार उन्नीस तक बता रहा हूँ, एक सौ पच्चीस बार लग चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, बारहवां क्वेश्चन, किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति घोषित करने का अधिकार किसे है? बताइए किसे? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और गृह मंत्री।
अनुसूचित जनजाति क्षेत्र होता क्या है? आदिवासी जो होते हैं, आदिवासी समूह या आदिवासी ग्रुप जो होता है, आदिवासी जो लोग होते हैं, उनका जो वो जिस क्षेत्र में रहते हैं उस क्षेत्र को अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र घोषित कर देते हैं। उसे विशेष सुविधाएँ दी जाती हैं उस क्षेत्र में तरक्की के लिए, ठीक है। ये सब कौन घोषित करता है? ये अधिकार जो होता है वो राष्ट्रपति के पास होता है। किसके पास होता है? राष्ट्रपति के पास। अगले क्वेश्चन पर आइए। निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्यकार हिंदी साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? कौन सा हिंदी साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? काका हाथरसी, रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रानंदन पंत, गोपाल दास नीरज। चारों में से देखिए ऑप्शन, सोचिए क्या था इनका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर दो, रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर बिहार विश्वविद्यालय हिंदी के प्राध्यापक थे ये। बिहार विश्वविद्यालय जो था उसके बिहार विश्वविद्यालय के ये हिंदी के प्राध्यापक थे, हिंदी के, ठीक है। दिनकर जी उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में बने थे सदस्य ये। बारह वर्ष तक संसद सदस्य रहे ये, बारह वर्ष तक, सोचिए बारह वर्ष तक संसद सदस्य रहे ये, ठीक है। बारह वर्ष तक संसद सदस्य रहे राज्यसभा के, क्योंकि राज्यसभा छः साल के लिए संसद सदस्य बनते हैं, इसलिए बारह वर्ष दो बार राज्यसभा सदस्य रहेंगे। ये राज्यसभा सदस्य बनने के बाद, संसद सदस्य बनने के बाद जो है दिल्ली में बस गए थे, ठीक है, दिल्ली में रहने लगे थे ये। अगला क्वेश्चन देखिए, केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे का संबंध में कौन राय देता है? केंद्र और राज्य के बीच जो धन का बंटवारा होता है उसके संबंध में राय कौन देता है? राय कौन देता है? केंद्र और राज्य के बीच में जो भी शक्तियों का बंटवारा होता है, धन का बंटवारा होता है, किसी भी कानून का जो बंटवारा होता है वो किसी ना किसी योजना, किसी ना किसी सलाह और मशवरे बैठक के बाद ही होता है। ऐसा नहीं है कि एकदम से हो गया। तो अगला देखिए कौन है इसका मतलब राय देने वाला इस पर, प्रधानमंत्री, वित्त आयोग, संसद या योजना आयोग? योजना आयोग तो नहीं लग रहा है, गलत हो योजना आयोग लग रहा है तो, संसद भी गलत हो, वित्त आयोग है इसका सही आंसर, वित्त आयोग राय देता है। अगले क्वेश्चन देखिए, दादरा एवं नागर हवेली किस न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है? दादरा एवं नागर हवेली किस न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है? उच्च न्यायालय जो होते हैं वो ये जरूरी नहीं है कि हर क्षेत्र का उच्च न्यायालय हो, एक उच्च न्यायालय दो दो राज्य या केंद्र शासित राज्य को देख सकता है।
ठीक है, बताइए, गुवाहाटी उच्च न्यायालय, चेन्नई उच्च न्यायालय, मुंबई उच्च न्यायालय, कोलकाता उच्च न्यायालय, कौन सा है इसमें? कौन सा है सही ऑप्शन? इसका ऑप्शन है मुंबई उच्च न्यायालय। एक बात बता देता हूँ, चार्टर एक्ट जो 1980 था, चार्टर एक्ट 1980 के उच्च न्यायालय के उच्च न्यायालय एक्ट था उसमें, उसके तहत तीन उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। तीन उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी, मद्रास, ठीक है, कलकत्ता, कलकत्ता और एक था बॉम्बे, बॉम्बे। तीन उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी उस समय। अब तक कितने उच्च न्यायालय हैं भारत में? उच्च न्यायालय कितने हैं भारत में? उच्च न्यायालय पच्चीस हैं भारत में, पच्चीस टोटल अब तक पच्चीस उच्च न्यायालय हैं। एक जनवरी 2019 तक की बात बता रहा हूँ मैं, क्योंकि पच्चीसवां जो उच्च न्यायालय है वो अमरावती में बना था, आंध्र प्रदेश की राजधानी जो है अमरावती में, आंध्र प्रदेश के अमरावती में उच्च न्यायालय बना है पच्चीसवां, एक जनवरी 2019 को बना था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, चलिए सोलहवां क्वेश्चन, किसने कहा था कि संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? देखिए क्या कहा था, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, ये कहा था, किसने कहा था? और जिसने भी कहा था, जिसने भी कहा था ये, वो पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हैं। सोचिए, पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हैं जिसने भी कहा था। Austin, C R Attlee, Winston Churchill, Lord Mountbatten. आपने सोच लिया होगा इसका सही ऑप्शन वैसे ए है। और इनका ए, जो ए है ऑस्टिन, इनका पूरा नाम था ग्रेनविले। इनका पूरा नाम क्या था? Granville, Granville Austin. Granville आगे लगा दीजिए ऑस्टिन के, ग्रेनविले ऑस्टिन, ठीक है। ये पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त है। इनकी जो पुस्तक थी द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें ये लिखा हुआ था, उसमें एक लाइन थी, संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए जल्दी जल्दी। सत्रहवां क्वेश्चन, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का चुनाव किया गया था। पहले राष्ट्रपति के रूप में किसके तहत चुनाव किया गया था? निर्वाचन मंडल द्वारा, संसद द्वारा, संविधान सभा द्वारा या भारत की जनता ने चुना था उन्हें? बताइए। पहले ज, ज, जैसे अब राष्ट्रपति चुना जाता है वैसे नहीं चुने गए थे वो, ठीक है। पहली बार जब राष्ट्रपति चुने गए थे तो वो संविधान सभा ने चुने थे, संविधान सभा द्वारा उनको राष्ट्रपति चुन लिया गया था, ठीक है।
अगले क्वेश्चन पर चलिए। अठारहवां क्वेश्चन, किस व्यक्ति ने वर्ष 1922 में यह मांग की थी कि भारत के संविधान की संरचना हेतु गोलमेज सम्मेलन बुलाना चाहिए? गोलमेज सम्मेलन की मांग की थी संविधान की संरचना के लिए 1922 में गोलमेज सम्मेलन। तीन सम्मेलन हुए थे गोलमेज सम्मेलन, तीन सम्मेलन हुए थे, याद रखिए तीन सम्मेलन हुए थे। किसने मांग की थी? मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, एनी बेसेंट या महात्मा गांधी? तीन सम्मेलन हुए थे गोलमेज, लेकिन गोलमेज की मांग किसने की थी? मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, एनी बेसेंट। इसका सही आंसर जो है मोतीलाल नेहरू है। मोतीलाल नेहरू जी ने गोलमेज सम्मेलन की मांग की थी। पहला गोलमेज सम्मेलन, पहला जो गोलमेज सम्मेलन है उस जो राजा थे ब्रिटिश राजा जॉर्ज पंचम थे उस समय। राजा कौन थे? जॉर्ज पंचम थे ब्रिटिश के, ध्यान रखिए। नवंबर 1930 से जनवरी 1931 तक पहला गोलमेज सम्मेलन चला था। इसकी अध्यक्षता की थी ब्रिटेन के पीएम जो थे, प्राइम मिनिस्टर, उनका नाम था रामसे मैकडोनाल्ड। मैकडोनाल्ड से याद रहेगा, उनका उस समय नाम था ब्रिट, ब्रिटिश पीएम का रामसे, रामसे, बहुत इजी नाम है, रामसे मैकडोनाल्ड, ठीक है, रामसे और मैकडोनाल्ड। इसमें किस किस ने भाग लिया था? मुस्लिम लीग ने भाग लिया था, कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया था। दलित वर्ग की तरफ से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर गए थे, दलित वर्ग की तरफ से। दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन था, दूसरा गोलमेज सम्मेलन था उसमें गांधी जी गए थे, उसमें गांधी जी गए थे कांग्रेस की तरफ से। और वहाँ से आने के बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था। सवर्ण क्योंकि संतुष्ट नहीं थे उनकी बातों से, इसलिए गोलमेज सम्मेलन एक प्रकार से दोनों ही पहले और दूसरे निरर्थक थे। अंबेडकर जी ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो था, दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था, दिसंबर 1931 में। तीसरा जो गोलमेज सम्मेलन था वो नवंबर और दिसंबर, नवंबर दिसंबर दोनों महीने बत्तीस में हुआ था, 1932 में, ठीक है। इसमें इसमें भी कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था। इसमें ब्रिटेन की लेबर पार्टी ने भी भाग नहीं लिया था। ध्यान रखना, ये भी क्वेश्चन आता है, ब्रिटेन की लेबर पार्टी ने भी तीसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था और कांग्रेस ने भी नहीं लिया था, ठीक है। इसी सम्मेलन में एक छात्र था चौधरी रहमत अली, चौधरी रहमत अली जिन्होंने पाकिस्तान नाम दिया था पाकिस्तान को, जिन्होंने मुस्लिम जो भाग था भारत का उसको पाकिस्तान नाम दे दिया था, इन्होंने ही पाकिस्तान नाम दिया था, ठीक है। रहमत अली, चौधरी रहमत अली, ध्यान रखिए, चौधरी रहमत अली।
रहमत अली, चौधरी रहमत अली थे छात्र एक जिन्होंने पाकिस्तान नाम दिया था। ये भी आता है कई बार। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप, बाहरी हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? प्रस्ताव कब पारित किया था बताइए, कब पारित किया था? 1931, 1942, 1936, 1928। इसका सही जो आंसर है वो है 1936 में। कांग्रेस ने प्रस्ताव पारित किया था 1936 में किया था, जवाहरलाल नेहरू द्वारा, जवाहरलाल नेहरू ने पारित किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है ये आज का, आज का लास्ट क्वेश्चन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन किस क्षेत्र से हुआ था? ये भी अच्छा है क्वेश्चन कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था वो किस क्षेत्र से हुआ था? पश्चिम बंगाल से, बम्बई प्रेसिडेंसी से, तत्कालीन मध्य भारत से या पंजाब से? क्योंकि ज़्यादातर को क्या पता है कि बम्बई प्रेसिडेंसी से हुआ, सीधा बता देते हैं, या बहुत से पश्चिम बंगाल जानते हैं, दोनों ये बात नहीं जानते क्या है। देखो इनका जो सही ऑप्शन है इस सवाल का वैसे बम्बई प्रेसिडेंसी है। मैं बता देता हूँ, जब तक भारत के टुकड़े नहीं हुए थे, भारत विभाजित नहीं हुआ था, तब तक बंगाल प्रांत के जो प्रथम चुनाव था, प्रारंभिक चुनाव था संविधान सभा का 1946 में, बंगाल प्रांत के पूर्वी भाग से निर्वाचित थे ये, ठीक है। जब विभाजित, विभाजन हो गया था तब ये बम्बई प्रेसिडेंसी की जो पूना सीट थी, पूना सीट से, पूना सीट से, पूना सीट से उपचुनाव में जीते थे, ये उपचुनाव में निर्वाचित हुए थे। कांग्रेस के, कैसे अपने, क्योंकि कांग्रेस के एक, उनका नाम था M R Jayakar, M R Jayakar ने अपनी त्यागपत्र दिया था उस सीट से, पूना सीट से एम आर जयकर ने त्यागपत्र दिया था, तब ये उपचुनाव में मुंबई प्रेसिडेंट से चुने गए थे पूना से, ठीक है। तो आज के क्वेश्चन देखिए 20 क्वेश्चन हो गए हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपको मिल जाएगा बहुत जल्दी, अगला वीडियो भी कल या परसों में ही मिल जाएगा आपको। अब जो टॉप, अब जो वीडियो मैं बनाऊंगा वो सारे टॉपिक वाइज होंगे, ध्यान रखना। अब जो वीडियो बनाऊंगा वो सारे टॉपिक वाइज होंगे। मैंने ये सोचा है ताकि आप लोगों को इजी पड़े समझने में, तो हर वीडियो को अब अगली वीडियो टॉपिक वाइज होगी, ठीक है। आपको दिक्कत कोई नहीं आएगी इसके बाद। और अपने दोस्तों से कहिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए Selection Helpline को। ये एक फैमिली है, हम, हम और आप एक साथ पढ़ रहे हैं एक तरह से इसमें, ठीक है। तो आप जो है अगली वीडियो का वेट कीजिए, अपनी अगली वीडियो बहुत जल्दी कल ही अपलोड कर दूंगा मैं शाम तक। Thank you.